पती पतनी अपनी शादी की 25 साल गिरह सेलिब्रेट करने के लिए शहर के एक नामी होटल में डिनर के लिए गए डिनर के बाद पती ने अपनी पतनी को एक बहुत सुन्दर सा लॉकेट चेन प्रेजिन किया पतनी बहुत खुश थी पतनी ने जैसे ही चेन का लॉकेट खोला उसमें से एक छोटी सी परी बाहर निकली पती पतनी ये देखके हैरान हो गए परी ने बोला मैं तुम दोनों का एक दूसरे के प्रती प्यार और शादी की 25 साल गिरह के कारण ही इस लॉकेट से आजाद हुई हूँ मैं बहुत खुश हूँ और तुम दोनों की एक एक इच्छा पूरी कर सकती हूँ पतनी ने जट से बोला मैं मेरी पती के साथ वर्ट ओर करना चाहती हूँ क्या तुम ऐसा कर सकती हो परी ने अपनी जादूई छड़ी घुमाई और टेबिल पर वर्ट ओर के दो फस्ट क्लास के एर टिकेट रखे हुए थे पती पतनी को अपनी किस्मत पे यकीन नहीं हो रहा था तब ही पती ने पती से पूछा तुमको क्या चाहिए पती ने कुछ समय सोचा फिर बोला मुझे अफसोस है मुझे माफ करना लेकिन अपने जीवन के इस सबसे हसीन सफर में मेरे साथ एक यंग लेड़ी होनी चाहिए क्या तुम मेरी पतनी को मुझसे 25 सल छोटा बना सकती हो पतनी हैरान परी परिशान लेकिन परी भी तो एक औरत ही थी परी ने अपनी चड़ी गुमाई और हो गई पती की इच्छा पूरी पती 50 से 75 का हो गया Moral of the story is पहली बात के आप अपनी चाहत के प्रती सावधान रहें दूसरी बात ये के आप अपनी चाहत को पाने के लिए क्या कर रहे हैं कहीं लेने के देने ना पड़ जाएं